अज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आपके फोन में OTP नहीं आ रहा है या फिर OTP रिसेव नहीं हो रहा है तो इस प्रॉबलम को ठीक कैसे करें तो इसके लिए आप अपने फोन की सेटिंग्स ओपन करिए उसके बाद नीचे आईए नीचे आने के बाद आप पे एपस आएगा इस पे क्लिक करिए उसके बाद उपर मैनेज आपस आएगा या फिर आप मैनेजर आएगा या फिर आपके फोन में एप मैनेजमेंट आएगा तो इन तीनों में से किसी एक नाम से आपके फोन में आ सकता है तो इस पे क्लिक करिए और इसे ओपन के बाद phone के सारे app आ रहे हैं तो अब आपको नीचे आना है नीचे scroll करने पर कुछ इस तरीके से यहां पे message इस आएगा तो यह देख सकते है message app आ रहा है तो इस पे click करिए click करके ऐसा page आएगा यहां पे आने का दूसरा तरीका है message app के icon पे click करके रखिए यानि कि इस पे long press करिए इस तरीके से उसके बाद उपर app info आएगा इस पे click करिए और इस तरीके से आप यहां पे आ सकते हैं अब यहां पे आने के बाद नीचे force stop आएगा इस पे click करिए और ok करिए अब उपर आएगा storage या फिर स्टोरेज यूसेज तो इस पे क्लिक करिए उसके बाद नीचे किलियर डेटा पे क्लिक करिए यहाँ पे उसके बाद आएगा किलियर ओल डेटा इस पे क्लिक करिए और ओके करिए तो यह करने से कोई मैसेज डिलीट नहीं होता है तो ये करने के बाद back आईए उसके बाद app permission आएगा इस पे click करिए अब यहाँ पे आने के बाद उपर allowed आएगा और allowed में आएगा ये SMS तो अगर आपका ये जो SMS की permission आएगी ये on नहीं है तो इस पे click करिए और allow select करिए यानि कि इसे on करिए उसके बाद back आईए तो ये देख सकते हैं अब permission on हो चुकी है उसके बाद फिर से back आकर अपने phone की setting में उपर आएगा SIM card and mobile network इस पे click करिए जिस SIM पर OTP नहीं आ रहा है उस SIM card को select करिए तो जैसे की हमने select किया SIM 1 और इसे select करने के बाद preferred network type के नीचे mobile network आएगा इस पे click करिए automatically select network on होता है तो इसे बंद करिए इसे बंद करने पर नीचे next आएगा इस पे click करिए ok करिए अब ये searching लेगा तो wait करिए अब जब ये network automatically select कर लेगा उसके बाद automatically select network on करिए इसे चालू करने के बाद back आ जाईए और अपने phone को restart करिए यानि कि एक बार बंद करके चालू करिए और ये सारी settings apply करने के बाद अब आपका OTP आ जाएगा तो कुछ इस तरीके से आप इस problem को ठीक करें अगर आपको ये video पसंद आई तो इस video को like जरूर करें